नमस्कार, कैसे हैं आप सभी? बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का astro tak में। मैं हूं राखी मिश्रा और आज हम बात करने वाले हैं भाद्रपद महीने के बारे में। चातुर्मास का दूसरा महीना है भाद्रपद। जहां श्रवण माह भगवान शिव को समर्पित है, वहीं भाद्रपद महीना श्री कृष्ण को समर्पित है। इस महीने को, भाद्रपद महीने को श्री कृष्ण का प्रिय महीना भी कहा जाता है। इसी महीने में श्री कृष्ण का जन्म भी हुआ था। भाद्रपद माह के अष्टमी तिथि को जब चंद्रमा रोहिणी नक्षत्र में था तो भगवान श्री कृष्ण का जन्म हुआ था। चंद्रवर्ष के आधार पर भाद्रपद का महीना छठा महीना होता है और चंद्रमा में चंद्रमा जब गोचर करते हैं और पूर्णिमा के दिन चंद्रमा जिस नक्षत्र में होते हैं उसी नक्षत्र के नाम पर ही महीने का नाम भी होता है। उसी नक्षत्र के नाम पर अगले महीने का नाम भी जाना जाता है। तो भाद्रपद महीने में, जो कि श्री कृष्ण का प्रिय महीना है, इस महीने में आपको कौन-कौन सी चीज़ें हैं जो ज़रूर करनी चाहिए और ऐसी कौन सी चीज़ें हैं जिनको करने से बचना चाहिए। इसी के साथ ही इस महीने में, भाद्रपद महीने में ऐसा कौन सा खास उपाय है जो आपको ज़रूर करना चाहिए, आइए जानते हैं। सबसे पहले भाद्रपद महीना चूंकि भगवान श्री कृष्ण को समर्पित है तो इस समय पे आपको भगवान शिव की पूजा पाठ, आराधना, जप तप, मंत्र जप ज़रूर करना चाहिए। इसके साथ ही इस समय पे भाद्रपद महीने में नदी का स्नान, किसी भी पवित्र नदी का स्नान आप ज़रूर करें। वहीं आपको इस महीने में, भाद्रपद महीने में ज़रूरतमंद लोगों के निमित्त दान ज़रूर करना चाहिए। ज़रूरतमंदों को दान ज़रूर करें। किसी की सेवा हो सके, किसी की मदद हो सके तो इस समय पे ज़रूर करें, क्योंकि ऐसा करने से आपके जीवन में आ रहे कई तरह के कष्ट भी दूर होते हैं। वहीं इस समय पे अगर आपको घर में लड्डू गोपाल आपने स्थापित नहीं किए हुए हैं और आपकी इच्छा है कि आपके घर में भी लड्डू गोपाल हों, तो इस महीने में, भाद्रपद महीने में आप लड्डू गोपाल की स्थापना भी अपने घर में ज़रूर कर सकते हैं। और इसी के साथ साथ शंख की स्थापना भी आपको इस महीने में ज़रूर से करनी चाहिए। वहीं मद भागवत गीता का पाठ भी इस महीने में बहुत ही शुभ फलदायी होता है और श्री कृष्ण के मंत्रों का जप भी आपको ज़रूर करना चाहिए। सुबह उठ कर के आप अगर बहुत ज़्यादा कुछ ना भी कर पाएँ तो सुबह सवेरे की पूजा पाठ और जप तप में अपने श्री कृष्ण के मंत्र और श्री गणेश के मंत्रों का जप ज़रूर करें, क्योंकि इस महीने में और भी कई बहुत सारे महत्वपूर्ण त्यौहार भी आते हैं जिसमें कजरी तीज, तीज, गणेश चतुर्थी भी शामिल हैं। अब बात करेंगे कि आपको ऐसी कौन सी चीज़ें हैं जिनको करने से बचना चाहिए। तो इसमें सबसे महत्वपूर्ण है कि आपको भाद्रपद महीने में अपना खाना, अपना भोजन सात्विक रखना चाहिए। किसी भी तरह के तामसिक पदार्थ से आपको बचना है, यानी कि आपके भोजन में अल्कोहल, नॉनवेज, प्याज, लहसुन, इन सभी चीज़ों से बचना चाहिए।
इसके साथ ही अगर किसी ने आपको चावल दिया है तो किसी के भी घर का चावल खाने से भाद्रपद के महीने में हमेशा बचना चाहिए। वहीं कच्ची चीज़ें या कच्ची सब्जियां खाने से भी इस महीने में, भाद्रपद के महीने में आप बच सकते हैं। इसी के साथ ही जब भाद्रपद महीने की बात होती है, श्री कृष्ण की बात होती है, तो एक ख़ास उपाय की आज बात करते हैं कि अगर आपके जीवन में संतान सुख नहीं है तो इस महीने में ख़ास तौर पे भाद्रपद के महीने में आपको एक छोटा सा उपाय करके ज़रूर देखना चाहिए। इस समय में आप अपने घर में लड्डू गोपाल की स्थापना करें और इसके साथ ही आपको संतान गोपाल मंत्र का जप ज़रूर करना चाहिए। पूरे महीने आप संतान गोपाल मंत्र का जप करें, श्री कृष्ण की आराधना करें, मन में बाल गोपाल की मूरत बसा करके आपको श्री कृष्ण की जप तप और आराधना ज़रूर करनी चाहिए। इससे आपके घर में भी एक नन्हे मुन्ने की किलकारी ज़रूर गूंजेगी। इसके साथ ही अगर आपके जीवन में कोई ऐसा कष्ट है जो लंबे समय से चला आ रहा है, लेकिन आपको लगता है कि आप बहुत मेहनत करते हैं लेकिन भाग्य का साथ आपको नहीं मिलता है, तो इस समय में भाद्रपद के महीने में, पूरे महीने में आपको भगवान श्री कृष्ण को सफ़ेद फूल अर्पित ज़रूर करने चाहिए। चाहे आप मंदिर में जा कर के करें या अपने घर में श्री कृष्ण को आप सफ़ेद फूल अर्पित करें। इससे आपके जीवन में जो आपको लगता है कि कष्ट है और भाग्य आपका साथ नहीं देता है, तो भाद्रपद के पूरे महीने में आपको श्री कृष्ण को सफ़ेद फूल अर्पित ज़रूर करने चाहिए। जो शुरू हो रहा है भाद्रपद का महीना जो शुरू हो रहा है वो एक सितंबर से लेकर के उनतीस सितंबर तक चलेगा। उसके बाद शुरुआत होगी अश्विन माह की। तो इस समय पे एक सितंबर से लेकर के उनतीस सितंबर तक आपको भगवान श्री कृष्ण को सफ़ेद फूल अर्पित ज़रूर करना चाहिए। ये जो महीना है, चातुर्मास के जितने भी महीने होते हैं वो इस बात को इंगित करते हैं, इस बात की तरफ दिखाते हैं कि आपको अपने जीवन में बाकी चीज़ों को छोड़ करके कुछ हद तक अपने जीवन में धार्मिक चीज़ों को महत्व भी देना चाहिए। ये महीने हैं, चातुर्मास के जो महीने हैं, श्रवण माह, भाद्रपद, अश्विन, कार्तिक, ये जो महीने हैं, इस समय पे आपको अपने जीवन पे संयम रखने की बेहद ज़रूरत होती है। तो इस महीने में, भाद्रपद के शुभ महीने में श्री कृष्ण की जप तप और आराधना ज़रूर करें और आपके जीवन के भी कई कष्ट दूर ज़रूर होंगे। तो ऐसी ही जानकारी के लिए आप सभी देखते रहिए astro Tak. Thank you so much. आप सभी का दिन शुभ हो।
Astro Tak ऐप पर आपको मिलेगा भविष्य से जुड़े हर सवाल का जवाब। डाउनलोड कीजिए Astro Tak ऐप और चुटकी में जुड़िए इंडिया के बेस्ट एस्ट्रोलॉजर से।